Hey guys and welcome back. तो ये हम लोग के मूवी वेबसाइट का सेकंड पार्ट है, जिसके अंदर अब हम लोग एक्चुअल में अपने टी एम डी बी वेबसाइट से डेटा को फेच करेंगे और यहाँ पे उस डेटा को हम लोग शो कराने वाले हैं। तो ये सारी चीज़ों को आज हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी की अपने इस सेकेंड पार्ट को। तो अगर आपको ये प्रोजेक्ट अच्छा लग रहा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे ये रहा हम लोग का वेबसाइट, जिसके अंदर हम लोगों ने ऑलरेडी अपने राउटिंग को क्रिएट कर रखा था। तो हम लोग अपने मूवी सेक्शन को इस वीडियो के अंदर क्रिएट करने वाले हैं। तो बेसिकली हम लोग का ये वाला सेक्शन है जिसको हम लोग बनाने वाले हैं। तो इसको बनाने के लिए हम लोग अपने टी एम डी बी का यूज़ करने वाले हैं। तो टी एम डी बी के अंदर हम लोग अपने ए पी आई रेफरेंसेस के अंदर आएंगे और क्योंकि अब हम लोग एक्चुअल में अपने डेटा को फेच करने वाले हैं तो इसके लिए हम लोग यहाँ पे अब अपने एक्सियोस का यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ से हम लोग अपने एक्सियोस एन पी एम सर्च करेंगे तो हम लोग का सबसे पहला वेबसाइट आएगा जिसको हम लोग ओपन कर लेंगे। और यहाँ पे ये रहा हम लोग का N P M I Axios. तो इस कमांड को हम लोग यहाँ से कॉपी करेंगे और हम लोग इसको अपने प्रोजेक्ट के अंदर यहाँ पे आकर के पेस्ट कर देंगे। तो इससे क्या होगा, इससे हम लोग का जो एक्सियोस है वो हम लोग का इंस्टॉल हो जाएगा। तो अगेन अगर मैं अपने पैकेज डॉट जेसन को ओपन करूँगा तो यहाँ पे हम लोग के डिपेंडेंसीज के अंदर जैसे ही ये इंस्टॉल हो जाएगा यहाँ पे वो विजिबल होने लगेगा। ठीक, तो अब हम लोग को क्या करना है, हम लोग को अपने टी एम डी बी का यूज़ करना है। तो बेसिकली अब अगर हम लोग को टी एम डी बी का यूज़ करना है तो उसके लिए हम लोग को यहाँ पे आकर के अपने टी एम डी बी का ए पी आई की चाहिए होगा, जिसको हम लोगों ने अपने प्रीवियस वीडियो के अंदर ऑलरेडी बात कर रखा है कि कैसे हम लोग अपने ए पी आई की को गेट करेंगे। तो अगेन उसके लिए हम लोग गाइड्स के अंदर जाएंगे और गाइड्स के अंदर ये रहा हम लोग का to register for an A P I key, click this link, और इसी लिंक पे हम लोग को अपना ए पी आई की भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे ये रहा हम लोग का ए पी आई की, इसी ए पी आई की का हम लोग यूज़ करेंगे अपने टी एम डी बी से डेटा को फेच करने के लिए। ठीक, तो मैंने अपना ए पी आई की यहाँ से कॉपी कर लिया है। अब मैं इसी ए पी आई की को जब मैं कॉल लगाऊंगा अपने इस टी एम डी बी के एंड पॉइंट पे, तो उसी टाइम अपने यू आर एल के अंदर इसको भी मैं पास करने वाला हूँ। तो बेसिकली उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, अगेन मैं थोड़ा सा यहाँ पे बैक आता हूँ अपने ए पी आई रेफरेंसेस के अंदर और मैं यहाँ से अपने कोड के अंदर आता हूँ। ठीक, अब यहाँ पे मुझे एक्चुअल में क्या करना है, मैं यहाँ पे एक सर्विस नाम का फोल्डर क्रिएट करने वाला हूँ बेसिकली अपने एस आर सी के अंदर। तो यहाँ पे मैं एक सर्वी सर्विसेज नाम का एक फोल्डर क्रिएट करता हूँ जिसके अंदर मैं A P I dash client dot T S, इसको रीनेम करते हैं यहाँ पे क्लाइंट डॉट टी एस। और इसके अंदर बेसिकली हम लोग को क्या करना है, हम लोग को एक्सपोर्ट करना है अपने एक्सियोस को क्रिएट करके, क्योंकि बार-बार हम लोग अपने यू आर एल के थ्रू ए पी आई की को एज अ परम पास नहीं करेंगे। तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, हम लोग एक एक्सियोस का क्रिएट कर लेंगे इंस्टेंस, जिसके अंदर हम लोग परम्स के अंदर हम लोग अपने ए पी आई की को स्टोर कर लेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले तो मैं इंपोर्ट करूँगा अपने एक्सियोस को फ्रॉम एक्सियोस, और यहाँ से हम लोग एक्सपोर्ट करेंगे किसको, अपने एक्सियोस डॉट क्रिएट मेथड को कॉल करेंगे। और बेसिकली इसके अंदर हम लोग का एक ऑब्जेक्ट आता है जिसके अंदर हम लोग का बेस यूआरएल आएगा अब यहाँ पे बेस यूआरएल हम लोग का क्या होने वाला है, उससे पहले यहाँ पे हम लोग अपने परम्स के अंदर अपने एपीआई की को भी पास करने वाले हैं। तो यहाँ पे जो मैं ये एपीआई की लिख रहा हूँ, ये मैं कैसे लिख ले रहा हूँ ये मैं आपको अभी दिखाता हूँ। तो उसके लिए यहाँ पे क्या करना है, अगेन हम लोग अगर अपने ब्राउज़र को ओपन करें और यहाँ पे ये रहा हम लोग का गेटिंग स्टार्टेड अगेन। इसके अंदर अगर हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा देखें तो मैं यहाँ से देखता हूँ, ये रहा हम लोग का अपना डिस्कवर सेक्शन, जिसके अंदर मैं अपने मूवी को ओपन करता हूँ, ठीक। और इसके अंदर अगर आप देखो तो यहाँ पे हम लोग का यूआरएल है, यहाँ पे रिक्वेस्ट के अंदर यूआरएल है। अगर मैं यहाँ से नोट को सेलेक्ट करूँ तो नोट के अंदर भी आप देख सकते हो यहाँ पे हम लोग का यूआरएल है। यूआरएल के अंदर बेसिकली आप देखो तो H T T P A P I the movie D B dot org slash three slash discover. तो यहाँ पे स्लैश डिस्कवर के जितने पहले ये हम लोग का यूआरएल लिखा हुआ है, ये हम लोग का बेस यूआरएल है। तो हम लोग क्या करेंगे, अपने थ्री से लेकर के इतने सेक्शन को कॉपी करेंगे और इसको यहाँ पे आकर के हम लोग अपने बेस यूआरएल के अंदर पेस्ट कर देंगे, ठीक। तो यहाँ पे हम लोगों ने अपने बेस यूआरएल को क्रिएट कर दिया और उसके नीचे मैंने परम्स के अंदर एपीआई की को पास किया हुआ है। तो मैंने यहाँ पे जो परम्स के अंदर अपने एपीआई की को लिखा हुआ है, एक्चुअल में ये क्या करता है, ये हम लोग का जो की है वो हम लोग के यूआरएल के अंदर ही स्टोर करके उसको पास करता है, तभी हम लोग को एक्चुअल में डेटा मिलता है, ठीक। अब हम लोग क्या करते हैं, हम लोगों ने यहाँ पे अपने एक्सियोस का इंस्टेंस क्रिएट कर लिया है। अब इसी इंस्टेंस की हेल्प से हम लोग अपने इस वाले एंड पॉइंट को हिट करेंगे, यानी कि डिस्कवर के अंदर अपने मूवी वाले एंड पॉइंट को हम लोग हिट करने वाले हैं और हम लोग देखने वाले हैं कि हम लोग को एक्चुअल में डेटा मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। तो उसके लिए अगेन हम लोग क्या करेंगे, हम लोगों ने ऑलरेडी अपने हुक्स के अंदर use movie dot T S को हम लोगों ने क्रिएट किया था अपने पिछले वीडियो के अंदर। तो अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे सबसे पहले तो मैं एक फंक्शन क्रिएट करूँगा, कॉन्स्ट यूज़ मूवी लिस्ट, जिसके अंदर मैं एक कॉन्स्ट फेच मूवी लिस्ट नाम का एक फंक्शन क्रिएट करूँगा, जो कि हम लोग का एक एसिंक फंक्शन होने वाला है। और अब इस फंक्शन के अंदर हम लोग क्या करेंगे, अपने ट्राई और कैच के अंदर एक्चुअल में अब हम लोग डेटा को फेच करने वाले हैं। तो यहाँ पे हम लोग डेटा को फेच करने के लिए तो यहाँ पे हम लोग एपीआई क्लाइंट का यूज़ करेंगे। तो जैसे ही मैं यहाँ पे एपीआई क्लाइंट लिखूँगा तो ये देखो हम लोग अपने services slash A P I client से इसको इंपोर्ट करेंगे। तो यहाँ पे देखो हम लोग का ये इंपोर्ट हो गया है। इसके अंदर अब हम लोग अपने गेट मेथड को कॉल करेंगे और अपने गेट मेथड के अंदर अब एक्चुअल में हम लोग अपने एंड पॉइंट को पास करेंगे। तो एंड पॉइंट हम लोग का क्या होने वाला है, एंड पॉइंट हम लोग का यहाँ पे ये है डिस्कवर मूवी। तो हम लोग क्या करेंगे, अपने स्लैश से लेकर के डिस्कवर मूवी को कॉपी करेंगे और इसी एंड पॉइंट को हम लोग अपने गेट के अंदर पास कर देंगे। तो यहाँ पे क्या होगा कि ये जो हम लोग का एंड पॉइंट है ये हम लोग के इस बेस यूआरएल के जस्ट आगे ऐड हो जाएगा अपने आप। तो बार बार हम लोग को ये सेक्शन लिखने की ज़रूरत नहीं होगी, ठीक। तो यहाँ पे देखो हम लोगों ने अपने गेट के थ्रू अपने एंड पॉइंट को पास कर दिया और हम लोगों ने बेस यूआरएल को क्रिएट कर दिया, अपने एपीआई क्लाइंट और अपने एपीआई की को हम लोगों ने स्टोर कर दिया। अब हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, इसको एक रेस्ट नाम के वेरिएबल के अंदर स्टोर कर लेते हैं और इसको हम लोगों ने अवेट कर दिया क्योंकि यहाँ पे हम लोग एपीआई कॉल को लगा रहे हैं, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग एक्चुअल में इसको कॉन्सोल लॉग करा के देखेंगे अपने रेस्ट को कि हम लोग के रिस्पॉन्स में एक्चुअल में क्या आ रहा है। और यहाँ पे ये जो हम लोगों ने फंक्शन क्रिएट करके रखा हुआ है फिश मूवी लिस्ट, एक्चुअल में हम लोगों ने इसको अभी तक कॉल नहीं किया है। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे एक यूज़ इफेक्ट क्रिएट करेंगे, ठीक। और अपने यूज़ इफेक्ट के अंदर हम लोग अपने फिश मूवी लिस्ट को कॉल करेंगे, ठीक। और यहाँ पे हम लोग एक एम्प्टी एरे को पास कर देते हैं। अब इसके अलावा हम लोग को क्या करना है, हम लोग को अपने इस यूज़ मूवी लिस्ट को भी कॉल करना है। तो हम लोग अपने कंपोनेंट के अंदर आते हैं, अपने मूवी लिस्ट के अंदर आते हैं और यहाँ पे आकर के हम लोग अपने यूज़ मूवी लिस्ट को कॉल करने वाले हैं। अब क्योंकि ये हम लोग को सजेशन नहीं कर रहा है, क्यों? क्योंकि हम लोगों ने इसको एक्सपोर्ट ही नहीं किया हुआ है। तो यहाँ पे आकर के हम लोग export default use movie list save करते हैं और यहाँ पे आकर के अगर कंट्रोल स्पेस में क्लिक करूँगा तो यहाँ से हम लोग सक्सेसफुली इसको इंपोर्ट कर लिए हैं, ठीक। अब हम लोग अगेन इसको ओपन करते हैं और हम लोग अब अपने ब्राउज़र को यहाँ पे ओपन करते हैं और ये रहा हम लोग का प्रोजेक्ट। और इसके अंदर हम लोग अपने इसको एक बार इंस्पेक्ट करके देखते हैं कि हम लोग के कंसोल के अंदर प्रिंट होता है कि नहीं डेटा। यहाँ से हम लोग कंसोल को ओपन करते हैं, यहाँ से क्लीन मूवीज़ के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखो हम लोग को एरर आ रहा है, the above error occurred in the movie list component, movie use movie list is not defined, use movie list is not defined. यहाँ पे हम लोग को एक एरर आ रहा है। तो अगेन हम लोग इसको ज़रा कोड के अंदर चेक करते हैं अपने मूवी लिस्ट के अंदर। तो यहाँ पे ये हम लोग का सही से इम्पोर्ट हो रहा है, बिल्कुल सही से इम्पोर्ट हो रहा है। तो देखो लगता है कुछ हम लोग के सेव करने में प्रॉब्लम था। तो देखो जैसे ही मैंने यहाँ पे इसको रिफ्रेश किया तो हम लोग का डेटा यहाँ पे दिख रहा है। तो अगर मैं इस डेटा को यहाँ से ओपन करूँ तो यहाँ पे हम लोग के पास काफ़ी ढेर सारे एक ऑब्जेक्ट के अंदर डेटा आ रहे हैं। तो काफ़ी मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स हैं जिसके अंदर हम लोग के पास एक डेटा नाम का ऑब्जेक्ट है, जिसके अंदर हम लोग के पास एक रिज़ल्ट नाम का एरे है, जिसके अंदर हम लोग का सारा का सारा रिज़ल्ट है। यहाँ पे हम लोग का बैकड्रॉप पाथ है, हम लोग का जॉनरा आईडी है, आईडी है, ओरिजिनल लैंग्वेज है, ओरिजिनल टाइटल है, गॉडजिला एक्स कॉन्ग। और सेकंड वाले को अगर मैं ओपन करूँ तो kingdom of planet of apes आ रहा है। तो अगेन अगर मैं अपने ओरिजिनल वाले वेबसाइट को हिट करूँ और इसके मूवी सेक्शन पे आऊँ मैं, तो यहाँ पे देखो गॉडजिला एक्स कॉन्ग और kingdom of planet of apes, यानी कि हम लोग का ये रियल टाइम डेटा है, ठीक। अब ये डेटा हम लोगों ने एक्चुअल अपने एपीआई को कॉल करके ये डेटा को हम लोगों ने गेट किया है। अब इस डेटा को हम लोग क्या करेंगे, हम लोग अपने एक स्टेट के अंदर स्टोर कर लेते हैं। तो अब उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, अगेन अपने वी एस कोड के अंदर आते हैं और यहाँ पे ये रहा हम लोग का। यहाँ पे भी अगर मैं हावर करूँ तो यहाँ पे हम लोग को पूरा एक्चुअल में जो डेटा है वो हम लोग को दिखेगा, ठीक। अब इसके अंदर हम लोग को क्या करना है, हम लोग को सबसे पहले एक वेरिएबल क्रिएट करना है। तो यहाँ पे मैं आ करके सबसे पहले एक स्टेट वेरिएबल क्रिएट करता हूँ कॉन्स्ट, जिसका नाम मैं दे देता हूँ मूवी लिस्ट और set movie list use state को मैं कॉल करता हूँ यहाँ पे और इसको सेव करते हैं। और यहाँ पे एक्चुअल में जब हम लोग कॉन्सोल लॉग करा रहे हैं अपने रिस्पॉन्स को, तो यहाँ पे हम लोग अपने रिस्पॉन्स की जगह पर अपने डेटा को डायरेक्ट अपने इस स्टेट के अंदर स्टोर करेंगे। Should not have a queue, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर हम लोग इसको रिस्टार्ट करेंगे तो ये प्रॉपर वर्क करने लगेगा। तो यहाँ पे अब हम लोग को क्या करना है, हम लोगों ने अपने रिस्पॉन्स को देखा तो रिस्पॉन्स के अंदर हम लोग के पास मल्टीपल है। सबसे पहले एक ऑब्जेक्ट है जिसके अंदर हम लोग के पास एक डेटा नाम का ऑब्जेक्ट है, डेटा के अंदर हम लोग के पास एक रिजल्ट्स नाम का ऑब्जेक्ट है और उसके अंदर हम लोग के पास एक एरे है। तो हम लोग को थोड़ा सा मूव करना होगा, यानी कि हम लोग को अपने रिस्पॉन्स के अंदर डेटा के अंदर आना पड़ेगा और डेटा के अंदर एक्चुअल में हम लोग को अपने रिजल्ट्स के अंदर आना होगा। तो अब अगर मैं सेव करूँ तो यहाँ पे हम लोग को एक्चुअल में पूरा का पूरा एरे दिखेगा, ठीक। तो इसी चीज़ को हम लोग को अपने इस स्टेट के अंदर स्टोर करना है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, अपने सेट मूवी लिस्ट को कॉल करेंगे और res dot data dot results को हम लोग यहाँ पे पास करेंगे। अब क्योंकि यहाँ पे हम लोग TypeScript का यूज़ कर रहे हैं तो हम लोग यहाँ पे अपने TypeScript का भी थोड़ा सा बेनिफिट उठा सकते हैं। तो उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग यहाँ पे अपने इंटरफेस को क्रिएट कर सकते हैं। यानी कि यहाँ पे ये जो हम लोग का एरे मिल रहा है इसके अंदर किस किस टाइप के डेटा को हम लोग स्टोर करा रहे हैं उसका एक इंटरफेस हम लोग क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, मैं एक इंटरफेस क्रिएट कर लेता हूँ जो कि होगा हम लोग का मूवी रिजल्ट नाम का, ठीक, जिसके अंदर हम लोग के पास मल्टीपल प्रॉपर्टी है। हम लोग अगर यहाँ पे हवर करें तो देखो हम लोग के पास एक एडल्ट है, बैकड्रॉप पाथ है, जॉनरा आईडी है, आईडी है, ओरिजिनल लैंग्वेज है। तो जिस जिस चीज़ का हम लोग यूज़ करने वाले हैं उसका मैं यहाँ पे इंटरफेस क्रिएट कर देता हूँ। तो जो हम लोग का एडल्ट है वो हम लोग का बुलियन टाइप होने वाला है। हम लोग के पास आईडी चाहिए, हम लोग का बहुत इंपॉर्टेंट है। हम लोग को ओरिजिनल लैंग्वेज चाहिए हम लोग को, जो कि हम लोग का स्ट्रिंग टाइप का है। उसके बाद हम लोग को ओरिजिनल टाइटल चाहिए जो कि अगेन हम लोग का स्ट्रिंग टाइप का है। हम लोग को टाइटल चाहिए जो कि स्ट्रिंग टाइप का है। हम लोग को बैकड्रॉप पाथ चाहिए जो कि हम लोग का स्ट्रिंग टाइप का है। उसके बाद हम लोग को यहाँ पे पोस्टर पाथ चाहिए जो कि अगेन हम लोग का स्ट्रिंग टाइप का है, हम लोग को ओवरव्यू चाहिए जो कि स्ट्रिंग टाइप का है, और लास्ट में हम लोग का नेम जो कि एक ऑप्शनल है वो भी हम लोग का एक स्ट्रिंग टाइप का है, ठीक। तो यहाँ पे हम लोगों ने अपना एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर दिया, यानी कि अगर मैं इस एरे को हवर करूँ तो अपने एरे के अंदर हम लोगों ने एक ऑब्जेक्ट का जो भी हम लोग का डेटा टाइप है उसको हम लोगों ने यहाँ पे जो भी इंटरफेस है उसको हम लोगों ने स्पेसिफाई कर दिया। तो अपने यूज़ स्टेट के अंदर हम लोग यहाँ पे आएंगे और अपने एंगल ब्रैकेट के अंदर हम लोग यहाँ पे लिख देंगे मूवी रिजल्ट एरे, क्योंकि ये हम लोग का एक एरे टाइप है, ठीक। तो इसीलिए हम लोगों ने यहाँ पे एक एरे को स्पेसिफाई किया और उसके बाद हम लोगों ने अपने इस इंटरफेस को यहाँ पे यूज़ कर दिया, ठीक। अब हम लोगों ने यहाँ पे अपने इस डेटा को स्टोर कर लिया। अब एक्चुअल में इस डेटा को हम लोग को यहाँ से रिटर्न करना होगा ताकि हम लोग अपने इस फेच डेटा को गेट करके अपने इमेज को शो करा सकें, अपने नेम को हम लोग शो करा सकें मूवीज़ का। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, अपने जस्ट यूज़ इफेक्ट के नीचे यानी कि यहाँ पे हम लोग रिटर्न करेंगे, किसको रिटर्न करेंगे, जो स्टेट अभी हम लोगों ने क्रिएट किया है जो कि है हम लोग का मूवी लिस्ट। तो यहाँ से हम लोगों ने इसको एक्सपोर्ट कर दिया। अब मैं एक काम करता हूँ, यहाँ से मैं कॉन्सोल लॉग को रिमूव करता हूँ, अगेन इसको सेव करते हैं तो देखो यहाँ पे अब कुछ भी हम लोग का कॉन्सोल लॉग नहीं होगा। अब मैं अपने मूवी लिस्ट के अंदर आता हूँ और यहाँ से मैं इसको क्लीन करके इसको रिफ्रेश करता हूँ। तो देखो यहाँ पे कंसोल के अंदर हम लोग का कोई भी डेटा नहीं आ रहा है। अगेन मैं अपने वी एस कोड को हिट करता हूँ और यहाँ पे मैं डीस्ट्रक्चर करता हूँ और यहाँ से डिस्ट्रक्चर करके मैं अपने मूवी लिस्ट को गेट करूँगा और यहाँ पे मैं कॉन्सोल लॉग कराऊँगा अपने मूवी लिस्ट को। सेव करते हैं। अगेन अगर मैं अपने ब्राउज़र को ओपन करूँ तो यहाँ पे देखो हम लोग का मूवी लिस्ट एरे आ रहा है जो कि हम लोग के movie list dot T S x के थ्रू मिल रहा है हम लोग को। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो, तो हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने अपने यूज़ मूवी जो हम लोगों ने हुक क्रिएट किया है उसके थ्रू हम लोगों ने अपने टी एम डी बी के अंदर टी एम डी बी के एंड पॉइंट को हम लोगों ने हिट किया जो कि हम लोग का ये एंड पॉइंट है, और इससे अपने डेटा को गेट करके हम लोगों ने अपने स्टेट वेरिएबल के अंदर स्टोर किया और उसको हम लोगों ने यहाँ से रिटर्न किया ताकि जहाँ कहीं भी हम लोग अपने इस हुक को कॉल करेंगे वहाँ से हम लोग अपने इस मूवी लिस्ट के डेटा को गेट कर पाएंगे। अब ऐसे करने के पीछे रीज़न ये है कि हम लोग अप-, अपने इसी एक्चुअल डेटा का यूज़ करने वाले हैं। एग्जाम्पल के लिए लेट सपोज that कि मैंने यहाँ पे एक डिव क्रिएट किया है। अब इस डिव के अंदर मैं अपने JavaScript मोड के अंदर आता हूँ और जो हम लोग का मूवी लिस्ट है ये हम लोग का एक एरे टाइप है, तो मैं इसके ऊपर मैप कर सकता हूँ। मैप करके मैं इसके अंदर से लेट सपोज that movie को निकालता हूँ और मूवी को निकालने के बाद मैं यहाँ पे एक और पैराग्राफ क्रिएट करता हूँ और अपने पैरा के अंदर लेट सपोज that मैं अपने मूवी डॉट हम लोगों ने जो इंटरफेस वहाँ पे क्रिएट किया था उसी के थ्रू यहाँ पे ये हम लोग को रिकमेंड कर रहा है। अपने नेम को मैं प्रिंट करा के देखता हूँ कुछ प्रिंट होता है कि नहीं हम लोग का। और यहाँ पे आते हैं तो यहाँ पे देखो नेम के अंदर कुछ भी हम लोग का नहीं प्रिंट हो रहा है। उसके पीछे कारण है कि हम लोग का शायद नेम यहाँ पे एग्जिस्ट ही नहीं करता होगा। तो नेम की जगह पे मैं यहाँ पे टाइटल को प्रिंट कराता हूँ, ठीक। सेव करते हैं। अगेन अगर हम लोग ब्राउज़र के अंदर आए तो यहाँ पे देखो हम लोग का सारा का सारा टाइटल आ रहा है, Godzilla X Kong Kingdom of Apes Godzilla minus one. तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो सेम है, Godzilla X Kong Kingdom of Planet of Apes Godzilla minus one. उसके बाद पता नहीं ये स्पेनिश में कुछ लिखा हुआ है, Dune part two, Dune part two. तो ये सारे डेटा को हम लोगों ने यहाँ पे प्रिंट करा दिया है। अब इसको हम लोग को एक्चुअल में अपने कार्ड की तरह प्रिंट कराना है। यहाँ पे जो आपको कार्ड दिख रहा है सेम इसी तरह हम लोग को यहाँ पे इसको शो कराना है। तो अब एक्चुअल में चलिए हम लोग अपने कार्ड को क्रिएट करते हैं। अब हम लोग के पास एक्चुअल में हम लोग का डेटा है जिसका यूज़ करके हम लोग बहुत ईजिली अपने कार्ड को क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट उसको क्रिएट करते हैं। तो अब मैं एक्चुअल में क्या करने वाला हूँ, अगेन हम लोग अपने वी एस कोड के अंदर आते हैं और यहाँ पे अपने कंपोनेंट फोल्डर के अंदर मैं एक और फाइल क्रिएट करता हूँ जो कि होगा हम लोग का movie card dot T S X. और अगेन हम लोग आर एफ सी को यहाँ पे रन करते हैं तो यहाँ पे हम लोग का आर एफ सी रन हो गया। अब हम लोग को क्या करना है, यहाँ पे उस चीज़ के बारे में हम लोग थोड़ा सा ध्यान देते हैं। यहाँ पे अब हम लोग को अपने कार्ड को प्रिंट कराना है। एक्चुअल में हम लोग के कार्ड के अंदर ज़्यादा कुछ चीज़ें नहीं हैं। अगर हम लोग ध्यान से अगर देखें तो यहाँ पे हम लोग को इमेज शो कराना है और उसके टाइटल को शो कराना है, बस इतना सा ही काम हम लोग को करना है। तो उसके लिए अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोगों ने कार्ड को क्रिएट कर दिया, जिसके लिए अब हम लोग एक्चुअल में अगेन अपने सेट सी एन का एक कंपोनेंट यूज़ करने वाले हैं जो कि है हम लोग का एक कार्ड कंपोनेंट। तो अगेन यहाँ पे हम लोग अपने सेट सी एन के अंदर आएंगे और यहाँ पे कंट्रोल के प्रेस करके हम लोग अपने कार्ड को सर्च करेंगे। तो ये रहा हम लोग का कार्ड। तो हम लोग अपने इसी कार्ड का यूज़ करने वाले हैं जिसको हम लोग थोड़ा सा अपने Tailwind की हेल्प से और मॉडिफाई कर देंगे। तो मैं यहाँ से इसको कॉपी करता हूँ और यहाँ पे आकर के मैं इसको पेस्ट करके इंटर प्रेस करता हूँ ताकि इसकी इंपॉर्टेंट डिपेंडेंसीज हम लोग का इंस्टॉल हो जाए। तो यहाँ पे देखो ये हम लोग का सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया। तो अगेन अगर मैं अपने यहाँ पे यूआई को ओपन करूँ तो ये रहा हम लोग का कार्ड, ठीक। अब इसी कार्ड को हम लोग यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं, तो इसको मैं यहाँ से हटाता हूँ और यहाँ पे मैं अपने कार्ड को इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो देखो कार्ड हम लोग का इंपोर्ट हो गया। कार्ड को मैंने इंपोर्ट कर लिया। अब अपनी इस कार्ड के अंदर मुझे थोड़ा सा Tailwind का क्लास अप्लाई करना है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले तो इसके बॉर्डर को ज़ीरो करूँगा क्योंकि हम लोग को ज़ीरो बॉर्डर चाहिए, ठीक। अब अपने कार्ड के अंदर हम लोग के पास एक और एलिमेंट होता है जो कि हम लोग का होता है कार्ड कंटेंट। इसके अंदर हम लोग अपने एक्चुअल के कंटेंट को शो कराते हैं। अब इस कंटेंट के अंदर मैं क्या करूँगा, मैं एक डिव क्रिएट करूँगा और डिव के अंदर मैं यहाँ पे इमेज का यूज़ करने वाला हूँ, ठीक। अब यहाँ पे कौन सा इमेज यूज़ होगा, ये इमेज हम लोग का जो यहाँ पे मूवी लिस्ट के थ्रू हम लोग अपने यहाँ पे जब इसको कॉल कर रहे हैं तो यहाँ पे हम लोग के पास एक बैकड्रॉप पाथ आ रहा है। ये एक्चुअल में हम लोग का एक इमेज का पाथ है। इसके पहले हम लोग को अपने बेस यूआरएल को ऐड करना होगा जिसको अभी हम लोग तुरंत करेंगे। तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से मैं अपने इसको चाहूँ तो अभी के लिए क्लीन कर सकता हूँ, बट उससे पहले मैं अपने मूवी कार्ड के अंदर आता हूँ। अब मूवी कार्ड के अंदर हम लोग क्या करेंगे, हम लोग एक एक डेटा को यहाँ से गेट करेंगे, तो उसको एज अ प्रॉप हम लोग यहाँ पे लेंगे। तो यहाँ पे लेट सपोज that कि मैंने अपने प्रॉप का नाम दे दिया मूवी रिजल्ट।
और इसका मैंने एक इंटरफेस क्रिएट कर दिया प्रॉप्स नाम का, ठीक। तो यहाँ पे आते हैं हम लोग और यहाँ पे हम लोग एक इंटरफेस क्रिएट करते हैं प्रॉप्स नाम का। अब इस प्रॉप्स के अंदर एक्चुअल में क्या होगा, तो अगर हम लोग अपने यूज़ मूवी को ओपन करें तो यही हम लोग का एक्चुअल में होने वाला है। तो मैं यहाँ से अपने इस इंटरफेस को एक्सपोर्ट कर दूँगा और यहाँ पे अपने मूवी कार्ड के अंदर अपने मूवी रिज़ल्ट पे हम लोग अपने मूवी रिज़ल्ट वाले जो हम लोगों ने यहाँ पे क्रिएट किया था इंटरफेस, उसी को हम लोगों ने यहाँ पे यूज़ कर लिया। एक्चुअल में यही वाला इंटरफेस हम लोग यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। तो इससे हम लोग का ये स्पेसिफाई हो गया कि जो हम लोग का मूवी रिजल्ट आ रहा है उसके अंदर एक्चुअल में क्या-क्या हम लोग के डेटा होने वाले हैं, ठीक। अब इस मूवी रिजल्ट के अंदर हम लोग के पास एक इमेज होगा। अब इमेज के अंदर हम लोग के पास एक सोर्स होगा। इमेज के अंदर अब हम लोग यहाँ पे अपने सोर्स को सेट करेंगे। तो S R C, S R C के अंदर अब हम लोग को थोड़ा सा यहाँ पे अपने बेस यू आर एल को सेट करना होगा, क्योंकि हम लोग टी एम डी बी की इमेज को यूज़ करने वाले हैं। तो उसके लिए हम लोग का एक छोटा सा बेस यू आर एल होता है। तो उस बेस यू आर एल को मैं यहाँ पे पेस्ट कर रहा हूँ, आप बेस को कॉपी पेस्ट कर लेना। तो ये सिंपल बेस यू आर एल है। ये बेस यू आर एल हम लोग के सारे के सारे पोस्टर पाथ के पहले अप्लाई होता है, ठीक। तो यहाँ पे अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग अपने टेम्पलेट लिटरल के अंदर आएंगे और यहाँ पे हम लोग अपने मूवी रिजल्ट्स के थ्रू अपने पोस्टर पाथ को पास करेंगे। तो पोस्टर पाथ वो हम लोग का पाथ है जो कि हम लोग के इमेज को स्टोर कर रहा है। तो अगेन अगर मैं इस पर हावर करूं तो करंट में ये अनडिफाइंड आ रहा है, सेव अगेन। तो यहाँ पे अगर मैं आऊँ तो आपको दिखेगा कहाँ गया, ये रहा पोस्टर पाथ। तो यही पाथ है जो हम लोग की इमेज को शो कराता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने अपनी इमेज को शो करा दिया। अब साथ ही साथ मैं क्या करता हूँ, अपने एल टैग के अंदर पोस्टर इसको नाम दे देता हूँ और इसको मैं सेव करता हूँ। तो करंट में अभी हम लोग को कोई भी डेटा नहीं शो होगा, क्यों? क्योंकि हम लोगों ने अपने मूवी कार्ड को यहाँ पे यूज़ ही नहीं किया है। तो अब यहाँ पे हम लोग आते हैं और यहाँ पे मैंने अपने मूवी लिस्ट के ऊपर मैप किया और यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसका नाम चेंज कर देता हूँ, मूवी लिस्ट नाम दे देता हूँ, ठीक है। मूवी लिस्ट के अंदर अब मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, यहाँ पे मैं एक सिंपल डिव क्रिएट करूँगा और यहाँ पे मैं अपने की को सेट कर देता हूँ। तो की के अंदर let's suppose that movie list dot I D मैं सेट कर रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग अपने मूवी कार्ड को कॉल करेंगे और मूवी कार्ड के अंदर हम लोगों ने ऑलरेडी एक प्रॉप सेट कर रखा है जो कि है हम लोग का मूवी रिजल्ट। तो यहाँ पे आकर के कंट्रोल स्पेस करता हूँ मैं, तो मूवी रिजल्ट आ जाएगा, जिसके अंदर हम लोग अपने मूवी लिस्ट को पास कर देंगे। तो यहाँ से हम लोगों ने एक्चुअल में अपने डेटा को यहाँ पे पास कर दिया। अब अगर हम लोग अपने ब्राउज़र को ओपन करें तो यहाँ पे देखो हम लोग के सारी इमेजेस आने लगे। इसको मैं थोड़ा सा हटाता हूँ तो ये देखो हम लोग को इमेज दिख रहा है हम लोग का। अब इसको हम लोग को थोड़ा सा रिसाइज़ करना है प्रॉपर, तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, अगेन अपने होम पे आते हैं और यहाँ पे आकर के मैं अपने इमेज के ऊपर थोड़ा सा क्लासेस अप्लाई करता हूँ। तो क्लास के अंदर हम लोग हवर करने पे सबसे पहले इसकी ओपेसिटी को हम लोग 80 करेंगे और इसके ऊपर ट्रांजिशन हम लोग अप्लाई करने वाले हैं।
ऑल, ताकि ये हम लोग का थोड़ा सा इफेक्ट दिखे। अगर मैं अब यहाँ पे आकर के हवर करूँ तो देखो हम लोग का थोड़ा सा ट्रांजिशन टाइप का दिख रहा है, ठीक। उसके बाद मैं यहाँ पे अपने इस जस्ट इमेज के नीचे एक एच वन क्रिएट करूँगा और एच वन के अंदर हम लोग क्या लिखेंगे, एच वन के अंदर हम लोग यहाँ पे सबसे पहले कंडीशनल रेंडरिंग करेंगे। तो हम लोग वो कंडीशनल रेंडरिंग इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम लोग का यहाँ पे जो मूवी वाला एंड पॉइंट है उसके अंदर हम लोग के पास एक टाइटल आता है। यानी कि यहाँ पे अगर आप देखो तो यहाँ पे जो आपको ये नेम दिख रहा है ये हम लोग के मूवी के लिए टाइटल्स के थ्रू डेटा के अंदर स्टोर हुआ है। बट अगर हम लोग टीवी सोर्स को हिट करेंगे तो उसके लिए ये जो डेटा होगा उसके अंदर ये नेम से स्टोर हुआ है। अगर मैं यहाँ पे अपने टी एम डी बी वाले को ओपन करके दिखाता हूँ आपको, तो यहाँ पे देखो हम लोगों ने अपने डिस्कवर के अंदर अपने मूवी के अंदर आ गए हम लोग। और यहाँ पे अगर हम लोग थोड़ा सा नीचे करें तो यहाँ पे हम लोग का क्वेरी परम्स है, और थोड़ा सा नीचे करें तो ये रहा हम लोग का रिस्पॉन्स। रिस्पॉन्स के अंदर देखो तो यहाँ पे हम लोग के पास एक टाइटल नाम का प्रॉपर्टी है। बट अगर मैं अपने टीवी वाले सेक्शन को ओपन करूँ, यानी कि टीवी वाले एंड पॉइंट को अगर मैं ओपन करूँ, तो अगर मैं स्क्रॉल डाउन करूँ और अपने रिस्पॉन्स के अंदर आऊँ तो यहाँ पे देखो हम लोग के पास एक नेम नाम का है। तो ये थोड़ा सा हम लोग का कन्फ्लिक्ट होता है, इसीलिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा कंडीशनल रेंडरिंग करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे अगर हम लोग के मूवी रिज़ल्ट के अंदर अगर हम लोग को टाइटल मिल जा रहा है तो हम लोग अपने मूवी रिज़ल्ट का टाइटल प्रिंट कराएंगे, अदरवाइज़ हम लोग अपने मूवी रिज़ल्ट के अंदर से अपने नेम को प्रिंट कराएंगे, ठीक। तो यहाँ पे हम लोगों ने एच वन को क्रिएट कर दिया। अब इसके अंदर भी हम लोग को थोड़ा सा क्लासेस अप्लाई करना होगा ताकि हम लोग का थोड़ा सा मार्जिन अप्लाई हो सके। तो अगेन अगर मैं यहाँ पे आऊँ तो यहाँ पे देखो थोड़ा सा भी मार्जिन नहीं है, तो ये देखने में हम लोग को अच्छा नहीं लग रहा है। तो यहाँ पे मैं मार्जिन टॉप थ्री का अप्लाई करता हूँ, ठीक। सेव करते हैं इसको, अगेन अपने ब्राउज़र के अंदर आते हैं तो अब देखने में थोड़ा सा ये हम लोग को अच्छा लग रहा है, ठीक। अब हम लोग क्या करते हैं, हम लोगों ने यहाँ पे ऑलरेडी देखो तो हम लोगों ने एक ग्रिड क्रिएट करके रखा हुआ है, तो यही सेम ग्रिड हम लोग इसके लिए भी क्रिएट कर देते हैं। तो वो ग्रिड अब हम लोग कैसे क्रिएट करेंगे, वो हम लोग अपने मूवी लिस्ट के अंदर क्रिएट करेंगे। तो मूवी लिस्ट के अंदर जो मैंने ये आउटर डिव क्रिएट किया था, इस डिव के ऊपर मैं क्लास अप्लाई करूँगा। तो क्लास नेम सबसे पहले तो मैं इसको ग्रिड बनाऊँगा और लार्जर डिवाइस के अंदर मैं अपने ग्रिड कॉलम को यहाँ पे फाइव कॉलम के अंदर डिवाइड करने वाला हूँ, ठीक। और मीडियम डिवाइसेस के अंदर मैं अपने ग्रिड कॉलम को फोर पार्ट में डिवाइड करूँगा और स्मॉलर डिवाइसेस के अंदर मैं अपने ग्रिड कॉलम को टू पार्ट के अंदर डिवाइड करने वाला हूँ, ठीक। और नॉर्मली मैं गैप वाई एक्सिस में थ्री का अप्लाई करूँगा, ठीक। सेव करते हैं इसको। अब अगेन अगर मैं अपने ब्राउज़र को हिट करूँ तो ये देखो अब हम लोग का ये प्रॉपर दिखने लगा, यानी कि ये हम लोग का रिस्पॉन्सिव बन गया। तो यहाँ पे देखो एक्चुअल में ये हम लोग का कुछ इस तरह दिख रहा है, ठीक। और अगर मैं यहाँ पे इंस्पेक्ट करूँ और मैं थोड़ा सा और इसको छोटा करूँ तो देखो अब हम लोग के चार पार्ट में ये डिवाइड हो गया। और छोटा करूँगा तो दो पार्ट में, और छोटा करूँगा तो ये सिंपल वन पार्ट में आ जाएगा, ठीक। और यहाँ पे अगर हम लोग थोड़ा सा देखें तो यहाँ पे हम लोग का बहुत ज़्यादा स्पेस है, यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग का पैडिंग भी है, तो उसको भी हम लोग बहुत ईजिली ऐड कर सकते हैं। मैं क्या करता हूँ, मैं इसको पूरा कट करता हूँ, मैं एक और यहाँ पे डिव क्रिएट करता हूँ, ठीक। ये मैं ऐसा इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे हम लोग को अभी स्केलेटन को भी ऐड करना है, इसलिए मैं एक आउटर डिव ही क्रिएट कर रहा हूँ अपने पैडिंग के लिए। और इस डिव के ऊपर मैं थोड़ा सा क्लास अप्लाई कर देता हूँ, पैडिंग थ्री का और मार्जिन बॉटम फोर का। सेव करते हैं इसको। अब अगर मैं ब्राउज़र को ओपन करूँ तो देखो अब थोड़ा सा हम लोग का काफ़ी अच्छा लग रहा है। और यहाँ पे हम लोग अपने मूवीज़ को भी यहाँ पे शो करा सकते हैं। तो उसके लिए हम लोग को क्या करना होगा, अपने जस्ट इस डिव के नीचे आकर के हम लोग को एक एच वन क्रिएट करना है जिसके अंदर हम लोग का मूवीज़ लिखा रहेगा। और यहाँ पे मैं क्लास नेम अप्लाई करता हूँ टेक्स्ट फोर एक्सएल, ताकि ये थोड़ा सा हम लोग का बड़ा दिखे। और फंट इसका मैं थोड़ा सा सेमी बोल्ड कर देता हूँ। पैडिंग मैं फाइव की अप्लाई करता हूँ, पैडिंग वाई एक्सिस में मैं एट की अप्लाई करता हूँ, ठीक। अब अगर ब्राउज़र को ओपन करें तो यहाँ पे देखो मूवीज़ आ रहा है, एकदम हम लोग का प्योर कॉपी हो गया ये। अगर मैं यहाँ पे नेविगेट भी कर रहा हूँ तो कोई हम लोग को डिफरेंस नहीं दिख रहा है। तो रियल टाइम हम लोगों ने डेटा को फेच कर लिया, बट अभी ये हम लोग का ओपन नहीं होगा। अगर मैं अपने टीवी शोज़ के अंदर आऊँ तो हम लोग का कोई भी टीवी शो यहाँ पे दिखेगा नहीं। मूवी के अंदर आऊँ तो हम लोग को मूवी यहाँ पे दिख रहा है एक्चुअल में, ठीक। अब हम लोग क्या करते हैं, हम लोग सेम काम करेंगे अपने टीवी के लिए। तो चलिए फटाफट करके हम लोग अपने टीवी के लिए भी यही काम क्रिएट कर देते हैं। तो इसके लिए हम लोग को क्या करना होगा, सेम हम लोग यही प्रोसेस यूज़ करने वाले हैं। हम लोग सेम अपने टीवी शो के लिए भी एक डिफरेंट कार्ड को क्रिएट करेंगे। तो हम लोग का थोड़ा सा यहाँ पे डुप्लीकेशन कोड होगा, बट वो हम लोग के लिए थोड़ा सा बेनिफिशियल होने वाला है। उसके पीछे कारण ये है कि जब हम लोग नेविगेट करेंगे अपने एक पेज से दूसरे पेज के अंदर, तो वो नेविगेट हम लोग का किस तरह होगा, वो हम लोग का वही स्पेसिफाई करेगा। जैसे हम लोगों ने यहाँ पे अपने मूवी कार्ड के अंदर क्लिक किया तो हम लोग अपने प्लेयर के अंदर नेविगेट करेंगे। तो अगेन अगर मैं यहाँ पे आऊँ तो देखो ये हम लोग का मूवीज़ ओपन है। अगर मैं मूवी को ओपन कर रहा हूँ तो हम लोग प्लेयर के ऊपर नेविगेट कर रहे हैं। बट अगर मैं अपने किसी भी टीवी शो के अंदर आता हूँ और लेट सपोज that मैं यहाँ से कोई भी एक टीवी शो को ओपन करता हूँ तो ये देखो हम लोग टीवी शो प्लेयर के ऊपर नेविगेट कर रहे हैं। तो इसीलिए हम लोग डिफरेंट डिफरेंट कार्ड भी क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे मैं अपने इस मूवी कार्ड को और अपने यूज़ मूवी को भी हटाता हूँ। और सबसे पहले तो हम लोग हुक क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे न्यू हुक यूज़, इसका नाम दे देते हैं हम लोग use TV show list dot T S, और एकदम सिमिलर ये हम लोग का होने वाला है, बट यहाँ पे हम लोग का थोड़ा सा डिफरेंस होगा हम लोग के एंड पॉइंट के अंदर। तो हम लोग एंड पॉइंट हम लोग का क्या होने वाला है, डिस्कवर के अंदर हम लोग का टीवी होगा एंड पॉइंट, ठीक। तो अगेन हम लोग एक फंक्शन क्रिएट कर लेते हैं, arrow function const use TV show list, जिसके अंदर अगेन हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले तो अपने ट्राई कैच को क्रिएट करते हैं क्योंकि हम लोग यहाँ पे डेटा को फेच करने वाले हैं। और ट्राई के अंदर मैं क्या करूँगा, सबसे पहले तो एक कॉन्स्ट रेस्ट नाम का एक वेरिएबल क्रिएट करता हूँ जो कि हम लोग का एक अवेट होगा, अवेट। और यहाँ पे क्योंकि मैं अवेट का यूज़ कर रहा हूँ तो मुझे अपने फंक्शन को एसिंक क्रिएट करना होगा। अब अवेट के अंदर हम लोग अगेन क्या करेंगे, अपने एपीआई क्लाइंट को कॉल करेंगे, अपने गेट मेथड को कॉल करेंगे और यहाँ पे स्लैश डिस्कवर के अंदर हम लोग स्लैश टीवी को हिट करेंगे। ठीक, अगेन हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, कॉन्सोल लॉग करा के देख लेते हैं अपने रिस्पॉन्स को। बट उससे पहले हम लोग को क्या करना होगा, हम लोग को अगेन अपने इस वाले जो हम लोगों ने यहाँ पे अपने डेटा को फेच किया हुआ है इसको हम लोग को एक फंक्शन के अंदर रैप करना होगा, तभी हम लोग अपने यूज़ इफेक्ट के अंदर उस फंक्शन को कॉल करेंगे। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, मैं एक const fetch TV show list नाम का एक फंक्शन क्रिएट कर देता हूँ और इस फंक्शन के अंदर मैं अपने इस फेच वाले फंक्शन को रैप कर देता हूँ। ठीक, अब क्योंकि ये जो हम लोग का अवेट है ये तब वर्क करता है जब इसका जो टॉप लेवल होता है वो हम लोग का एसिंक होता है, तो इसके प्लेस पे हम लोग को अपने इसको एसिंक बनाना होगा। ठीक, और यहाँ पे हम लोग अपने फंक्शन के बाहर आएंगे और यूज़ इफेक्ट को कॉल करेंगे और यूज़ इफेक्ट के अंदर हम लोग सिंपल अपने fetch movie fetch TV show list को कॉल कर देंगे। हो गया हम लोग का काम। अब यहाँ से हम लोग को एक्सपोर्ट करना है, तो export default use TV show list. अब हम लोग अपने इसी use TV show list hook जो हम लोगों ने क्रिएट किया है इसको हम लोग अपने टीवी शो लिस्ट के अंदर यूज़ कर लेंगे। तो यूज़ टीवी शो लिस्ट को मैंने यहाँ पे यूज़ कर लिया, सेव करते हैं। ब्राउज़र को अगर हम लोग हिट करें, यहाँ पे मैं आकर के इंस्पेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ से कंसोल इसको क्लीन करते हैं। अपने टीवी शो को मैं ओपन करता हूँ तो करंट में हम लोग का ये, ये आ गया हम लोग का टीवी शो का डेटा। तो अगेन हम लोग के सेम फॉर्मेट के अंदर डेटा हम लोग का आ रहा है, यानी कि हम लोग के डेटा एरे के अंदर हम लोग का रिजल्ट्स है। रिजल्ट्स के अंदर ये सारे के सारे जितने भी रिजल्ट हैं ये हम लोग के अब टीवी शो के रिजल्ट हैं। ठीक, तो अब हम लोग एक्चुअल में क्या करने वाले हैं, अब हम लोग अपने टीवी शो रिजल्ट को स्टोर करने के लिए एक स्टेट वेरिएबल क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पे अगेन यूज़ वाले के अंदर आता हूँ मैं और यहाँ पे कॉन्स्ट टीवी शोज, ठीक, equals to use state. Again इसके लिए अगर हम लोग चाहें तो हम लोग अगेन इंटरफेस को क्रिएट कर सकते हैं और यहाँ पे हम लोगों ने मिस्टेक कर दिया है, ये इसको हटाते हैं, सेव करते हैं और यूज़ इफेक्ट हम लोग का ऑलरेडी इंपोर्ट हो चुका है। यहाँ पे कॉन्स्ट होगा, कॉन्स्ट, इसी की वजह से यहाँ पे एरर आ रहा था। ठीक, तो ये हम लोग का करेक्ट हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे, अगेन अपने रिस्पॉन्स के अंदर अपने डेटा के अंदर आएंगे और अपने हम लोग रिजल्ट्स के अंदर आएंगे। ठीक, और इसी सेम डेटा को हम लोग स्टोर करेंगे अपने टीवी शोज़ के अंदर। तो सेव करते हैं और यहाँ से मैं इसको करंट में रिमूव कर देता हूँ और यहाँ से हम लोग को अपने सेट टीवी शो को कॉल करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों ने अपने स्टेट वेरिएबल के अंदर इस डेटा को स्टोर कर लिया। अगेन हम लोग चाहें तो इसके लिए भी अपने इंटरफेस को हम लोग क्रिएट कर सकते हैं बहुत ईजिली, बट वो अभी हम लोग थोड़ी देर बात करेंगे। अभी हम लोग इसका एक्चुअल इम्प्लीमेंटेशन देखते हैं, ठीक। अब हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे आकर के इसको सिंपल रिटर्न करेंगे, रिटर्न ऑब्जेक्ट, और इसके अंदर हम लोग का टीवी शोज रिटर्न होगा, ठीक। और यहाँ पे आकर के हम लोग सिंपल कॉन्स्ट टीवी शोज, ठीक, यहाँ पे टीवी शोज आ गया। अब अगर मैं कॉन्सोल लॉग कराऊँ अपने टीवी शोज को तो एक्चुअल में ये डेटा हम लोग का यहाँ पे आएगा, बट उससे पहले मैंने यहाँ से कॉन्सोल लॉग को हटा दिया है। अब अगर मैं ब्राउज़र को ओपन करूँ, इसको क्लीन करते हैं, पेज को रिफ्रेश करते हैं, तो ये देखो ये हम लोग का डेटा आ गया और डेटा हम लोग के टीवी शोज लिस्ट के अंदर आ रहा है, ठीक। तो इसी डेटा के बेस पे हम लोग को सिंपल अपने जैसे हम लोगों ने मूवीज़ के लिए कार्ड क्रिएट किया है उसी तरह हम लोग को अपने टीवी शोज़ के लिए भी कार्ड को क्रिएट करना है। तो हम लोग उसको भी फटाफट कर लेते हैं। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले अपने कंपोनेंट के अंदर एक और कंपोनेंट क्रिएट करते हैं, TV show card dot T S X. मैं ऐसा इसलिए कर रहा हूँ ताकि मैं थोड़ा सा इसको कॉम्प्लिकेटेड ना करूँ, मैं बहुत ईजिली इसको अपने मूवी लिस्ट के अंदर ही अप्लाई कर सकता हूँ, बट इसको मैंने थोड़ा सा बिगनर फ्रेंडली क्रिएट करने के लिए ऐसा कर रहा हूँ ताकि ये आप लोग को बहुत ईजिली समझ में आ सके, ठीक। तो मैं यहाँ पे R A F C again अपने मूवी शो कार्ड के अंदर हम लोग आ गए और इसके अंदर अगेन हम लोग सिंपल अपने सेम कोड का यूज़ करने वाले हैं, बट यहाँ पे थोड़ा सा मैं इसके अंदर चेंजेस करूँगा। तो मैं यहाँ पे अपने मूवी लिस्ट के अंदर आता हूँ या फिर मूवी कार्ड के अंदर आता हूँ और मूवी कार्ड के थ्रू मैं अपने इस कोड को कॉपी करता हूँ, ठीक है। और उसको हम लोग अपने टीवी शो कार्ड के अंदर पेस्ट करते हैं। यहाँ से हम लोग कार्ड को इंपोर्ट करते हैं, कार्ड कंटेंट को इंपोर्ट करते हैं और यहाँ पे हम लोग जो डेटा लेने वाले हैं वो डेटा हम लोग का एक्चुअल में कौन सा होगा, वो डेटा हम लोग का होगा टीवी शो रिजल्ट, ठीक। और इसी को हम लोग यहाँ पे पास करेंगे TV show, TV show, TV show, ठीक। इसका भी टाइप हम लोग स्पेसिफाई कर सकते हैं, प्रॉप्स टाइप, और चाहें तो वो हम लोग प्रॉप्स क्रिएट कर लें, बट करेंट के लिए मैं इसको भी के लिए यहाँ पे छोड़ रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग अपने टीवी शो कार्ड को एक्चुअल में यूज़ करेंगे अपने टीवी शो लिस्ट के अंदर। तो अगेन हम लोग अपने रिटर्न के अंदर क्या करने वाले हैं, सिंपल हम लोग सबसे पहले यहाँ पे एक आउटर डिव क्रिएट करेंगे और अपने इस डिव का हम लोग थोड़ा सा क्लास देंगे जो कि हम लोग का थोड़ा सा पैडिंग होने वाला है, पैडिंग थ्री का, और मार्जिन बॉटम हम लोग फोर का अप्लाई करेंगे, ठीक। उसके बाद अंदर वाले हम लोग डिव के अंदर क्या करेंगे, सबसे पहले तो एक एच वन क्रिएट करके इसको शो कराएंगे टीवी शोज, ठीक।
और यहाँ पे मैं इसका अगेन क्लास नेम पास कर देता हूँ, text dash four XL font dash semi bold, padding five का टॉप में और पैडिंग वाई एक्सिस में एट का, ठीक। तो इतना हो गया हम लोग का। अब यहाँ पे हम लोग एक और डिव को क्रिएट करेंगे और ये डिव हम लोग का बिल्कुल सिमिलर होगा हम लोग के मूवी लिस्ट वाले डिव से, यानी कि ये वाली प्रॉपर्टी। तो इसको हम लोग कॉपी और यहाँ पे आकर के इसको पेस्ट कर देते हैं और ये हम लोग का डिव क्रिएट हो गया। अब इसके अंदर एक्चुअल में हम लोग को क्या करना है, हम लोगों को अपने टीवी शोज़ के ऊपर मैप करना है और मैप करके हम लोग को अपने टीवी शो को निकालना है। और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग चाहें तो रिटर्न लिख सकते हैं या फिर आपको अगर चाहिए हो तो आप इस करली ब्रेसेस का नया यूज़ करके राउंड ब्रेसेस का यूज़ करना। और यहाँ पे अब आपको रिटर्न लिखने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। तो यहाँ पे अब हम लोग क्या करेंगे, एक और डिव क्रिएट करेंगे और यहाँ पे हम लोग अपने की के अंदर TV show dot ID को पास करने वाले हैं और यहाँ पे आकर के हम लोग अपने टीवी शो कार्ड को कॉल करेंगे और इसके अंदर हम लोग टीवी शो रिज़ल्ट के अंदर अपने टीवी शो को पास करेंगे, ठीक। तो एक्चुअल में ये हम लोगों ने इम्प्लीमेंटेशन यहाँ पे कर दिया। अब अगर हम लोग ब्राउज़र को ओपन करें तो यहाँ पे देखो हम लोग के जितना भी टीवी शो है वो हम लोग का यहाँ पे एक्चुअल में आने लगा। अभी यहाँ पे आप देखो तो थोड़ा बहुत यहाँ पे हम लोग को एरर दिख रहा है, वो इसलिए है क्योंकि हम लोगों ने अभी यहाँ पे इंटरफेस को क्रिएट नहीं किया है, जो कि हम लोग बहुत ईजिली कर सकते हैं। अभी हम लोग कर भी देंगे इसको। बट अगर हम लोग यहाँ पे आएँ तो हम लोगों ने अपने इम्प्लीमेंटेशन को कंप्लीट कर दिया। हम लोग का मूवी वाला पेज वर्क कर रहा है, हम लोग के टीवी शो वाला पेज भी यहाँ पे वर्क कर रहा है। बट यहाँ पे हम लोग का एक एरर आ रहा है, can not read property of undefined. तो इससे बचने के लिए हम लोग को क्या करना होगा, अगेन हम लोग अपने TypeScript का यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पे हम लोग क्वेश्चन मार्क का यूज़ करेंगे। अब अगर मैं सेव करूँ, ब्राउज़र को ओपन करूँ तो ये प्रॉपर वर्क करेगा। तो यहाँ पे हम लोगों ने सक्सेसफुली अपने मूवीज़ को पेज को क्रिएट कर दिया और हम लोगों ने अपने टीवी शो पेज को क्रिएट कर दिया, ठीक, जिसके लिए हम लोगों ने अपने T M D B A P I को हिट किया हुआ है और एक्सियोस के थ्रू ही हम लोगों ने इसको हिट किया है। तो बहुत ढेर सारी चीज़ें हम लोगों ने अपने इस वीडियो के अंदर देख ली। तो होपफुली आपको इसका सेकेंड पार्ट भी अच्छा लगा हो। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं। तब तक के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.